कि आ डूले हैं आचत्य हैं लोग पढेंगे जो इश्टे स्टेन का कर होता है एक तो डू सब्रेंगे और दूसरा पढ़ेंचे जो ब्रिटार्वाइड होते हैं उनकीören में कौन-कौन से आपके मैटेरियल आ जाएंगे एक तो हो जाएगा आपका कि जो मार्ड स्टील है या फिर रो टायरन है इन सभी को बूलेंगे आप ड़क्टायल मेटेरियल्स ठीक है जिन में थोड़ा सा इलास्टिक प्रॉपर्टी है ब्रिटलनेस मतलब थोड़ा सा भी आ अगर फोर्ज अपलाई करते हैं तो वह बहुत ही आसानी से तूट जाते हैं तो बहुत है ब्रिटल जैसे कि आपका कास्ट आइरन हो गया तो पहले हैं इस्ट्रेस कर फॉर डग्टायल मेटेरियल जैसे कि आपका हो गया माइड इस्टील और उसके बाद जो रोट आए ठी तो यहाँ पर पहले तो हम समझते हैं कि सनिकर्व कैसे यहाँ पर बनाते हैं तो क्या अब्रक्षीजर होता है इसको समझते आदें हैं किहां निवरशसर टेष्टिंग मसीन जिसमें क्या होता है कि हम जो हमारा वर्कपीश सबस्द करना होता है तो देखिए ज् navigate स्काण करत क VOD है इसको हमने कुछ इस तरह के शेप में बना दिया हुआ है कुछ इस तरह के शेप में ये ग्रिप के लिए बिसिकली ताकि जो आपकी युनिवर्सल टेस्टिंग machine है UTM है उस पर यहां पर grip कर सकें आप इसको बांध सकें उस पर यह पूरी तरह से fix ड्वजा इसको बोलते है grip gripping करने के लिए portion रखा गया है और जो हमारी length है जिसको कि हमें count करना है कि कितना यह elongate हुई मतलब जैसे आप इसको जैसे खीचेंगे यहां पर फोर्स लगेगा तो यहां पर क्या होगा यह elongate होगा तो उस length को आप calculate करेंगे जैसे यहां पर आपने कुछ force लगाया और यहां पर इसका cross section भी आपको पता होगा इसका diameter यहां पर यहां पर हमने रखा strain को और यहां पर रखा stress को तो यहां पर देखिए जैसे ही हम यहां पर load apply करते हैं तो load apply हुआ है जहां पर stress apply हो गया तो जैसे हमने stress apply किया तो यहां पर यह elongate होने लगा एक सीथी line में मतलब जैसे कि आपने पढ़ा सा hook तो लगा कि stress जो है एक straight line होता है यह आपका origin O है उसे ए तक यहां पर यह जो है यहां पर आपने stress लगाया तो जितना आप stress लगा रहे हैं उसके एक proportion में करवाता है थोड़ा सा ही रहता है यहां पर एक point मालते हैं B बहत से करीब में होते हैं यह तो यहां तक होता है A और B ठीक है और जैसे यह आप ठोड़ा और stress apply करते हैं तो वह दोड़ा सा आप curvature ले ले लिता है वी और यहां प्र आपका गया C तक तो देखे बी तक क्या है जैसे यह आपने यहाँ पर इस्ट्रिस अप्लाई कि अब B तक और यहाँ पर आपने इस्ट्रिस हटा दिया तो यह अपनी शेप को दुबारा रिगेन कर लेगा तो इसको इसलिए बोलते हैं इलास्टिक लिमिट इलास्टिक लिमिट मतलब आप B तक जैसे इस्ट्रिस अप्लाई करेंगे तो यह और हटा दें तो यह अपना जो शेप है दुबारा रिगेन कर लेगा इलास्टिक पोजिशन रहेगी इसकी यहां तक फिर जैसे इससे बढ़ाएंगे आप सी तक गए एक मैक्सिमम इस्ट्रिस जहां तक अपनाई के आपने कि अब उसके बाद अगर आप हटाएंगे तो थोड़ा सा इसमें प्लास्टिक इसकी प्रॉपर्टी रह जाएगी मतल जो डी होता है इसको बोलते हैं लोवर जीर्ड पॉइंट वहां तक कि जहां तक आपका अगर आप हटा दें तो यहां पर जो है इसकी कुछ न कुछ प्लास्टिक प्लास्टिक प्रॉपर्टी रह जाती है बट थोड़ा सा जी जो शीप जो है अपना रीगें कर पाता है य जहां पर आपको एपको एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहां पर यह जू आपका स्पेसिमें अब इसमें नेंक बनने लगेंगा मतलब इस तरह से इन किनारों पर छोटा होहें और इस point पर जो stress होता है, इसको बोलते है ultimate stress, ठीक है, तो ultimate stress point तक आप जैसे कोई stress supply करते हैं, तो उस value तक neck नहीं बनता है, मतलब इसके बाद से just neck बनना चालू हो जाता है, और जैसे यह आप थोड़ा सा और यहाँ पर apply करेंगे, तो यह जो हो जाएगा आपका, एक point आएगा और यहाँ पर यह रप्चर हो जाएगा, यह टूड़ जाएगा, तो यहाँ तक हो गया आपका रप्चर point, तो इसको एक बार थोड़ा सा फिर से देख लेते हैं, यहाँ पर जैसे यह आपने stress apply किया, तो एक proportional limit में जो है, strain आपका बढ़ने लग गया, तो इसको हम लोग क् का पूरा stress इसको बोलते हैं, working stress, मतलब यहाँ तक अगर आप apply करते हैं, तो यह पूरा अपना shape दुबारा regen कर लेता है, और जैसे ही आप A से B तक जाते हैं, तो कर्व थोड़ा सा आपका curvature में बदल जाता है, यह state line नहीं रहता है, और इस B point को बोलते हैं, elastic point, यहाँ तक के stress अजाते हैं, तो elastic थोड़ा सा इसमें behavior रह जाता है, अपने shape को रेगेन कर लेता है, लेकिन थोड़ा सा plastic nature रह जाता है, और यही point आपको एक कम stress पर भी मिलता है, D point इसको बोलते है, lower yield point और एक होता है आपका upper yield point, उसके बाद से जैसे आप stress बढ़ाते हैं, तो यहाँ पर पुरी तरह से यह material प्लास्टिक हो जाता है, और यहाँ पर एक point मिलता है, E point, ultimate stress point, इस point तक आप अगर stress apply करते हैं, तो यहाँ पर फेल नहीं होता है, उसके बाद से यहाँ पर neck बनने लगता है, और फिर आप जैसे भढ़ाते जाएंगे, तो F point तक यह फेल हो जाता है, rapture point, और यहाँ पर अगर apps को D तक देखो, तो यह जो होती है, इसको बोलते है, elastic range, और यह वाले जो range होती है, इसको बोलते है, plastic range, तो इसमें आपका हो गया एक working stress, और यह हो गया ultimate, ultimate stress हो गया, एक maximum stress है, या फिर आप इसको कह सकते है, ultimate tensile stress, यहाँ पर देखे, tensile load लग रह तो यहाँ पर ही एक term अक्सर पूछा जाता है, factor of safety, factor of safety, तो factor of safety क्या होता है, जो आपका ultimate stress होता है, और working stress होता है, इन दोनों का ratio होता है, basically यह define करता है, कि कितने value तक आपका working stress काम कर रहा है, मतलब यह इसलिए define किया जाता है, कि आपका material है, वो किस limit तक जो है, वो safe तो ultimate stress तक ही रखके किसी भी object को design किया जाता है, और working stress वो stress होता है, जहां तक कि हम यह design रखते हैं, यह मानकर design करते हैं, कि जो आपका material है, वो working stress तक ही काम करें, ultimate तक ना पहुंचे, जिसे कि उसमें neck वगेरा बनने लगें, तो यहाँ तक ही होगी आपका, जो stress strain कर्व होता है, ductile material के लिए और brittle material के कैसे बनेगा, अगर हम cast iron की बात करें, तो cast iron के लिए कैसे बनेगा, तो यहाँ पर अगर हम stress strain कर्व की बात करिए, आपका stress है और यह आपका strain है, तो यह पूरी तरह से कर्व के फार्म होता है, इस्टेड लाइन नहीं होता है, और यहाँ पर एक non proportional प्रोपोशनल कर्व होता है यहां पर जैसे आप इस बढ़ाते हैं कुछ इस्टेन होता है नॉन प्रोपोशनल कर्व बनता है और यहां तक एक सब्सक्राइब दोनों के कर विडियों में जो इलॉंगेशन होता है बार में अगर वो अलग-अलग cross section की है या composite system में है तो उन सभी का जो elongation होता है वो किस तरह से कल्गुलियर करते हैं उसको पढ़ेंगे अगले वीडियो में तो आज के वीडियो यहाँ पर रिंट करते हैं